हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, एजुकेशन टाइम ने आज एक न्यूज़ जारी की है, जिस पे आप देख सकते हैं NCISM जो है वो मॉक टेस्ट कराने जा रहा है। किसके लिए? जो नेक्स्ट एग्ज़ाम वो कराएगा उसके लिए वो दो सेशन करा रहा है free of cost mock test, ताकि बच्चों को, स्टूडेंट को आइडिया हो जाए कि हमें कैसे नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना है, कैसे उसमें क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी जो हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अगर उसे हम जो 20 जुलाई को करने जा रहे हैं, अगर हमने उसे अच्छे लेवल पर नहीं किया तो मान के चलिए ये इसका इम्प्लीमेंटेशन हो ही जाएगा, क्योंकि NCISM को ये खबर तो हो गई है कि बच्चों ने प्रोटेस्ट किया है, ठीक है, इस न्यूज़ में भी आया है, ठीक है, आप इसे पूरा पढ़ेंगे, मैं भी अभी कुछ लाइनें पढ़ के बताऊंगा आपको, ताकि NCISM को भी ये पता है कि बच्चों ने प्रोटेस्ट किया है और बच्चों पर इसका इफ़ेक्ट पड़ रहा है कि जो कि नेक्स्ट एग्ज़ाम आया है, ठीक है। और NCISM भी कह रहा है ये बात कि हम बच्चों को हर सुविधा देने के लिए तैयार हैं और हम इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस प्रोग्राम करा रहे हैं या हम न्यूज़ में आर्टिकल दे रहे हैं ताकि बच्चे इससे अवेयर हो जाएं और वो नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर रहें, ठीक है। उनका अपना वो साइड खेल रहे हैं, ठीक है, वो अपनी साइड को सेव करना चाह रहे हैं, इसलिए ताकि हमने तो बच्चों को पहले से बता चुका है, हमने time to time article newspaper में भी दिए हैं और <clears throat> काफ़ी सारे प्रोग्राम, अवेयरनेस प्रोग्राम कराए हैं नेक्स्ट एग्ज़ाम को लेकर, वो अपनी ये बात अपने सेफ जोन में खेल रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब स्टूडेंट्स, जाहिर सी बात है, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं जिनको परेशानी है इससे, अगर उन्हें इसे हटवाना है पुराने बैच से या इसे आगे के लिए फर्दर टलवाना है, तो जाहिर सी बात है अपन जो 20 जुलाई को प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं उसे एक अच्छे लेवल पे करना होगा, ताकि NCISM मजबूर हो जाए कि कम से कम ओल्ड बैच को रिलैक्सेशन दे सके और बोल दे कि ठीक है, हम इसे फर्दर आगे से कराएंगे, ठीक है। क्योंकि जब आप अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी परेशानियों को ज़ाहिर नहीं करेंगे अच्छे वे में, तो उन्हें कैसे मालूम पड़ेगा कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा परेशान हैं। और उन्होंने NCISM ने ये बोल दिया कि 40 से 50 स्टूडेंट्स ही परेशान हैं इसमें। जैसे कि जाहिर सी बात है, जो हमारा कोर्ट में केस चला था तो उसमें जो पिटीशन डाली गई थी उस टाइम पिटीशन कम थी, 40 से 50 स्टूडेंट की तरफ से डाली गई थी और कोर्ट में जो मौजूद स्टूडेंट्स थे वो भी थे 10-20 थे। तो अब जो NCISM के एडवोकेट थे उन, उन्होंने भी देखा होगा, तो उन, उनकी ये बात उन्होंने NCISM के जो हेड है उनसे कही होगी, तो उन्होंने वही बात कोट कर दी है इस न्यूज़ आर्टिकल में कि 40 से 50 स्टूडेंट्स को ही प्रॉब्लम है। तो हमको ऐसा जाहिर करना है कि कम से कम हज़ार से 2000 बच्चे उनके सामने रिप्रेजेंट हों और अपनी प्रॉब्लम को बताएं। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो आज लेटर भी भेज रहे हैं, बहुत अच्छा पहल स्टार्ट की हुई है ताकि उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड पोस्ट के द्वारा लेटर्स पहुंच जाएं और उनको भी पता लगे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम है। इसीलिए मैंने पिछली वीडियो में भी बोला था कि आप सभी स्टूडेंट जितने भी हैं ज़्यादा से ज़्यादा लेटर को फॉरवर्ड करें मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को और NCISM को, और जो होम्योपैथ वाले हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को करें और NCH को।
ताकि उन्हें ये पता लगे कि स्टूडेंट इससे प्रॉब्लम में है और हमें इसका कुछ ना कुछ निवारण करना चाहिए। ठीक है, अगर आप न्यूज़ पढ़ेंगे, जैसे कि वो तो ये बोल रहे हैं कि हम मॉक टेस्ट कराने जा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, दो मॉक टेस्ट कराएंगे। ठीक है, <clears throat> तो इसमें क्या देखा है, in May the next exit test was made mandatory for AYUSH student. AYUSH student के लिए मैंडेटरी कर दिया गया है, जैसे कि मैंने कई बार पिछली वीडियोस में जिक्र किया है इसका। जिन लोगों को पर्सनल प्रैक्टिस करनी होगी या पीजी के एग्ज़ाम के लिए बैठना होगा, उनके लिए नेक्स्ट क्वालिफाई करना मैंडेटरी है। ठीक है, तो उसमें उन्होंने यही कहा है कि जो 20 दिसंबर 2023 को आया था ये गैजेट के द्वारा नेक्स्ट एग्ज़ाम होगा, तो वही regulation 2023, the news got the student towards with various AYUSH student staging a protest by gathering at Jantar Jantar Mantar. तो इन्होंने भी इस बात को कंसिडर किया है कि प्रोटेस्ट हुआ था। ठीक है, कि जाहिर सी बात है हमारा प्रोटेस्ट वो अच्छे लेवल पे था। ठीक है, अब जो 20 जुलाई को होने जा रहा है उसे और अच्छे लेवल पे करना है और बड़े लेवल पे करना है, ताकि जो हमारी नेशनल मीडिया है उसे मजबूर हो जाए करने पर। देखो पिछली बार जो स्टूडेंट थे उनके नंबर ऑफ स्टूडेंट अबाउट मान लीजिए अप्रॉक्स हंड्रेड रहे होंगे या हंड्रेड फिफ्टी होंगे, लेकिन इस बार कम से ना कम से कम हज़ार स्टूडेंट्स तो मिनिमम मिनिमम हज़ार से दो हज़ार, तीन हज़ार, जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए उतने तो हमें करना ही होंगे, ताकि इतनी ज़्यादा गैदरिंग हो जाए कि जो नेशनल मीडिया हो उसे सुनने पर मजबूर हो जाए हम लोगों को, और वो अपने टेलीविज़न पर दिखाने पर मजबूर हो जाए। देखो जाहिर सी बात है जब यूनिटी होगी और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स होगा अपने, तो बाकी जो मीडिया होगी वो देखेगी कि इतना स्टूडेंट्स क्यों गैदरिंग हुई है, तो वो जाहिर सी बात है आपसे बात करेंगे, और जब आपसे बात करेंगे, आपसे कुछ हिंट बात को लेंगे पॉइंट को, तो वो अपने न्यूज़ पे उन्हें दिखाने पे जाहिर सी बात है दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो वही यही कह रहे हैं कुछ मतलब जैसे कि कुछ स्टूडेंट की डिमांड है कि 2019 बैच से किया जाए। ठीक है, तो आ, हमारा तो मानना यही है कि जो ये न्यू सेशन से ही स्टार्ट हो। ठीक है, जैसे कि N C I S M N C I S M act 2020 में आया है, बना है। ठीक है, और जो इस तह इस रूल के तहत जो बैचेस स्टार्ट हुए हैं वो 2021 बैच से स्टार्ट हुए हैं। तो प्रॉपरली वे में जो स्टार्ट होना चाहिए नेक्स्ट एग्ज़ाम वो 2021 बैच से होना चाहिए अगर होना है तो। ठीक है, लेकिन उन्नीस बैच से बीस बैच तक रिलैक्सेशन देना चाहिए क्योंकि वो सी सी एस एम के सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। ठीक है, और उन्नीस बैच के स्टूडेंट का जिक्र ज़्यादा आया है, उन्नीस बैच से स्टार्ट होना चाहिए क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा बच्चे इन्वॉल्व थे, तो उन्होंने अपनी डिमांड करी थी, वही इन्होंने न्यूज़ आर्टिकल में अपना दिया है। ठीक है, तो इसमें ये कह रहे हैं N C S M act 2020 making the operation of next mandatory before August 2024। ये अगस्त 2024 से पहले अपना एक एग्ज़ाम कराना चाह रहे हैं। ठीक है, क्योंकि इस साल में दो बार होगा। ठीक है, तो इस तरीके से है N C S M will conduct two mock test session free of cost for the student appearing for the first edition of the exam. जब ये 2024 अक्टूबर में फर्स्ट टाइम इन्होंने दिया है होगा, तो उसके लिए ये दो मॉक टेस्ट करा रहे हैं ताकि बच्चों को आइडिया हो जाए। ठीक है, तो जो न्यूज़ एजुकेशन टाइम है, इन्होंने बात की थी किसे talking to Education Time Vaidya Jayant Deopujaria chairperson NCISM chairperson जो है NCISM के, उन्होंने कहा the NCISM is a statutory body constitute constituted under the NCISM Act 2020 and according to the act we are bound to make NEST operational before August 2024। इन्होंने अगस्त 2024 से पहले रनिंग कराना है एग्ज़ाम को, ठीक है। तो यही बात ये कह रहे हैं नेक्स्ट जो होगा इस बार, इस साल तो दो अक्टूबर में डेट आई है कि अक्टूबर में हम कराएँगे, और जो नेक्स्ट है वो सबके लिए है, आयुष, Ayurveda, सिद्धा, रिग्बा और यूनानी के लिए। और इसमें खाली इन चार का, तीन का जिक्र है, Ayurveda, सिद्धा, रिग्बा और यूनानी। और जो होम्योपैथ वाला है वो N C H, N C H, N C H board है, तो उसके तहत वो दूसरा न्यूज़ आ सकता है कि होना तो उसका भी है, ठीक है। तो the college have been directed to create awareness and conduct proper orientation regarding the next exam. वो जाहिर सी बात है अवेयरनेस प्रोग्राम करा रहे हैं, क्योंकि मैंने पहले ही कहा जैसे वो अपना सेफ जोन में खेलना चाह रहे हैं। वो कह देंगे स्टूडेंट से कि हमने तो पहले आपको बताया था और कॉलेज में हमने टाइम टू टाइम नोटिस भी जारी किया था, भेजा था, तो इस तरीके से वो अपना सेफ जोन खेल रहे हैं। और उन्होंने ये भी कह दिया 40 से 50 स्टूडेंट जो हैं staged protest at the NCISM office. तो उन्होंने यही कह दिया कि 40 से 50 स्टूडेंट थे, उन्होंने ही खाली प्रोटेस्ट किया। तो जाहिर सी बात है जब आप अपनी क्वांटिटी कम दिखाएंगे तो उन पर भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप यही 40 से 50 स्टूडेंट वाला डाटा जो है, अगर यही 400 से 500 होता तो बहुत फ़र्क पड़ता, और दूसरे लोग भी, मीडिया भी कहने पर मजबूर हो जाता है NCISM में कि इतना ज़्यादा बच्चा परेशान है तो आप ये एक तरीके से कैसे इम्प्लीमेंट कर रहे हैं कि बच्चा इतना परेशान है। तो 40 से 50 स्टूडेंट, 1 लाख स्टूडेंट आयुष का, और 40 से 50 स्टूडेंट वहाँ पे अगर गैदरिंग कर रहा है तो उसे कंसिडर नहीं किया जाएगा। आप ये बात खुद भी सोच सकते हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है आपको गैदरिंग जो है वो कम से कम मिनिमम 20 जुलाई को जो प्रोटेस्ट है जंतर मंतर में, आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रोटेस्ट करने वहाँ पे पहुँचें और इस प्रोटेस्ट में अपना योगदान दें और इसको सफल बनाने की कृपा करें। मतलब ये है कि आपको इसे सफल बनाना ही है अगर आपको नेक्स्ट एग्ज़ाम से छुटकारा पाना है, ओल्ड बैच के लिए खासकर, ठीक है। इम्प्लीमेंट हो अच्छी बात है, इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, पैथी में सुधार होगा, लेकिन प्रॉपर वे में हो, प्रॉपर कॉलेज में भी सुधार हो, हर चीज़ में सुधार हो, उसके बाद आप इम्प्लीमेंट करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। और ख़ासकर जो ओल्ड बैच के स्टूडेंट हैं, 16, 17, 18, 19, 20 और 15 बैच, 14 बैच, जितने भी पीछे के बैच हों और जिनका अभी क्लियर नहीं हो, जो नेक्स्ट एग्ज़ाम में इन्वॉल्व हो रहे हों, तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग जंतर मंतर पे पहुँचें 20 जुलाई को। और जो आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो आप अपनी लिस्ट भेजें प्रॉपर, ठीक है, कि हम लोग आ रहे हैं, तो आपको जाहिर सी बात है तो एक डाटा रहेगा तो उससे आसानी भी रहेगी आपको कॉन्टैक्ट करने में, तो आप कांटेक्ट भी कर पाएंगे, ठीक है। वरना ये लोग तो करा के मानेंगे क्योंकि ये अपना सेफ जोन में खुला है, आप जैसे कि न्यूज़ के द्वारा भी पढ़ सकते हैं।
तो यही कह रहे हैं कि हमारा जो All India Institute of Ayurveda है says the decision to implement NExT has been made carefully. NCISM had intimated all the colleges and students well in advance about the exam. It conducted orientation session to give specific and clear guidelines about NExT 2024 implementation. तो जो इंस्टीट्यूट ऑफ Ayurveda है वो भी कह रहा है कि नेक्स्ट एग्जाम जो है NCISM वो है प्रॉपर वे में करने जा रहा है और उसने अपना क्लियर इम्प्लीमेंटेशन करने का प्लान बना लिया है। ठीक है दोस्तों, तो आप न्यूज़ में देख ही सकते हैं कैसा वो पॉजिटिव वे में अपनी बातों को रख रहे हैं। जो NCISM है वो अपनी बातों को कैसे पॉजिटिव वे में रख रहा है। अगर आपको अपनी बातों को पॉजिटिव वे में रखना है तो प्रोटेस्ट को एक अच्छे लेवल पे करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा 20 जुलाई को जंतर मंतर पे पहुँचें और प्रोटेस्ट को अपना योगदान दें और उसे सफल बनाएं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच।